आज सिकंदर कंपू ग्रीन हाउस ग्वालियर पर भितरवार विधान सबाच्षेत के सेक्टेस तरिये पर सिख समाज के लिए जनसेवक मोहन सिंग राठोर द्वारा एक बैठक आयचित की गई जिसमें सिख समाज की प्रमुक कारिकरता मार्गदर शेक और जनसेवक साथी भी उपसित रहे आपको बता दें कि इस बैठक में सिख समाज के द्वारा जनसेवक मोहन सिंग राठोर को उनकी समस्याओं से अवगत कराया गया जिन में सिख समाज के धेरों पर अटल जोती विध्योती करण, रोट की समास्या की करण रुके हुए विकास कारे और भी कई सारी समस्याओं से उन्हें अवकत कराया गया जिसके बाद मोहन सिंग राठो और द्वारा संबनेत अधिकार्यों से चर्चा कर उनका ततकाल प्रभाव से निराकरन भी करवाया गया आपको बता दे कि सिंग समाज के जितने भी लोग मौजूद थे उन सभी नहीं भाजपा सरकार को आगामी विधानसवा चनाव में भारी भावमे से जीत दलाने का संकल्प लिया है इस सबसब पर कई कारे करता और साथी जनसे वक्त साथी भी उपसित रहे आज पितरवार विधानसवा चेतर के कुछ गाहों के सिक समाज के हमारे जो भाई है उन्होंने बैठके आज मन्थन किया है कि 2023 के चुनाव में भारती जन्ता पार्टी का प्रत्यासी यहां से कैसे चुनाव जीते उसके लिए हम सब को मिलके क्या करना चाहिए और ऐसी कौन-कौन सी समझ्या है जिनके हमें चर्चा करना चाहिए चेतर का बिकास कहां अधूरा छूट गया है कैसे हम उसको आगे ले जाए इस पर सब लोगों ने चर्चा किया और उसी परदरश्य में सारे लोग उखटे हुए थे और उन सब लोगों आगी हम बाते हुए थे और उन सब लोगों आगी हम बाते हुए तो